यह देखो यह सित्ता फड़ है एक यह लगा हुआ है वेल्कम बेक तो माई न्यू ब्लोग और बाकी मुझे पता है आपको यह देखना पसंद होता है कि अभी में क्या कर रहा हूं क्या नहीं कर रहा हूं लेकिन मेरे साथ एक दिक्कत आ रही है कि मैं रिकोर्ड नहीं कर पा रहा हूं मैं मेरे गर पर तो कर पाता हूं लेकिन मैं यहां पर यार मुझे रिकोर्ड करना नहीं आ रहा है आप रिकोर्ड करना था लेकिन मैं रिकोर्ड नहीं कर पा रहा हूं तो वह वाली प्रोब्लम मैं अब सॉल्व करूंगा या आज के दिन हुआ है बाकी कल तो मैं आपको बहुत बड़ीय व्लोग दिया था और पड़सों भी दिया लेकिन आज क्या हुआ कि आज मैं रिकोर्ड नहीं कर पाया किसी कारण से मेरे साथ यह हुआ कि देखो मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें कि मेरे फूपा जी है न वो एक संस्ता चलते हैं दिव्यांग जन सेवा समीती कुछ ऐसे गरके है तो कल मैं आपको पूरा बता दूँगा कल साइद में जाओंगा मेरे फूपा जी के साथ अगर नहीं चापाओंगा तो मैं आपको कल ही बत साथ भी नहीं आनी चाहिए तब कुछ ऐसा लगवाते हैं जो कि अपने आप चलता है इसमें ना कोई मोटर है ना वगयरा कुछ नहीं है कि हवा से चलता है बाकि इसका नाम क्या है कमेंट बोक्स में कमेंट करके जरूर बताना है बाइस आप देखो क्या भी हो रहा है अभ कर बाइपास पर तो मेर डी आतों क्या होता है यार फ्ाइस इसमें यह वालिया बाल होते हैं किसे काड़ता है तो विधी से गिंटी की डौरी होती में फूफ भी स्らいति करके आइबरा को यह वह भाया। बाकि मैं और मेरे फूफा जी निये और माईुफा दॉफाजी ने तो खाया वह फांऑ पानी पता से एक तो हमने आदे को दैन के पांटी सह तनám वह वह ओले मने अलग से खाया वह पांऑ मैं पता से वह होते हैं यहां बहुत ही बढ़ी लगी है और मेरे हिसाब से यह बहुत ही अच्छा ओप्जन है जब आप सिटी में रहते हो तो आपको यह हिए होता है है क्योंकि सिटी में जगा कम होती है समान ज्यादा होता है इसलिए और समान पर जब आप जाओगे तो कुछ आप ऐसा लगवा सकते हो उस च्छत पर जिससे कि जहां पर आपका समान पर हवा पानी पानी ना जाए और हवा जाए बस ऐसा ही है बाकी हमारी यहां पर है न सीता फल लगे हुए है तो चलो फिर दिखाता हूं मैं कि मेरे बुआ के गर है न जो सीता फल है वो कैसे क्या है ठीक है तो नीचे जाकर फिर मिलता हूं मैं आपसे अब हम नीचे आगे हैं तो चलो फिर में दिखाता हूं कि मेरे बुआ के गर कैसे क यह देखो अभी कुछ ऐसा न जा रहा है बाकी इदर है वो जो सीताफल है ना लगाए हुए वो सीताफल का पेड़ लगाया हुए अराम से अगर आये तो यह देखो वाई साब यह देखो यह सिताफल एक यह लगा हुआ है और बता हुआ आपको और यह देखो यह बाई साब पकने वाले हैं और देखो और ये देखो यहाँ पर ये देखो प्रिंस को भी पता है कि सिताफल वोरा यार ये रहा एक अरे यार यह तो पक भी गया था तो अब इसको लेते हैं और फिर खाते हैं सीताफल को देखो आपके सामने फूटा है ऐसा हाथ लगा है यह तो फूट गया यार इसका मतलब पख गया है यही होती है पेचान सीताफल की जब वह पख जाता है खेलेंगे खेलेंगे उपर जाके भी खेलेंगे पहले इसको पकड़के वहां पर दी आते हैं तो पूरा ही बास्ते बास्ते पालों के साथ खेलना है ठीक है बरेंशू